और दोस्तों कैसे हो यार सारे, मैं आप सभी को वेलकम करता हूँ आप सभी के favourite YouTube channel JR tutorials में। दोस्तों मेरा नाम है गौरव मुंद्रा और मैं आप सभी को पढ़ाता हूँ एसपी ओसीएम एंड इकोनॉमिक्स, है ना। दोस्तों कैसे हो यार आप सभी? मैं देखो यार दोस्तों आप मुझे जानते हो, मुझे भी पता है, लेकिन जो कुछ ऐसे बच्चे हैं जो यहाँ पे ना दोस्तों पहली बार आए हैं, तो दोस्तों जो भी पहली बार आए कैसे हो यार आप? भाई का फ्लावर स्वागत करो यार, आओ आओ, आपका स्वागत है हमारे प्यारे से चैनल में और हम आपको वेलकम करते हैं। हम चाहते हैं कि दोस्तों आप भी हमारे एक परिवार बनो, है ना। लेकिन परिवार कैसे बनोगे दोस्तों? हम एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस प्रोवाइड करते हैं। और दोस्तों आपको पता है अभी फिलहाल चल रहा है कॉमर्स का लेक्चर और उसमें भी इलेवेंथ वाले बच्चों का एसपी का सब्जेक्ट चल रहा है। इफ बाई चांस आप दोस्तों साइंस के बच्चे हो, क्या बात है यार, बहुत अच्छे से पढ़ाई करो दोस्तों, उसके लिए भी चैनल्स जो उसके लिए भी जो लेक्चर्स है दोस्तों वो आपको हमारे प्यारे से चैनल पे मिलेगा। तो आपकी ड्यूटी क्या बनती है, यहाँ से बैक करना, लेकिन ऐसे बैक नहीं करना है, लाइक करके बैक करना है। हाँ हाँ बिल्कुल। उसके बाद दोस्तों आप जो भी लेक्चर देखना चाहो, साइंस के बच्चे हो साइंस के देखो, छोटे बच्चे हो छोटे बच्चे वाले लेक्चर्स देखो, लेकिन आपको दोस्तों पढ़ाई करनी है, ठीक है। पढ़ाई है तभी भविष्य है। अनटिल एंड अनलेस आप कुछ दूसरी फील्ड में बहुत ज्यादा मेहनत है और बहुत ज्यादा एकदम डेडिकेटेड नहीं हो, है ना। लेकिन जो मेरे जैसे बच्चे हैं जिनके पास, हमारे पास कुछ ऑप्शन नहीं बच रहा, अब लगता है भाई पढ़ाई तो ही एक सहारा है, तो ही हमारा फ्यूचर बनाएगी। तो दोस्तों आपको कहाँ आना है, यहाँ पे आना है, ठीक है। चलिए ये सब तो रहेगी फालतू की बातें। बाकी मेरे प्यारे बच्चे कॉमर्स के कैसे चल रहे हैं यार आप सभी की पढ़ाई? बच्चा कह रहा है सर फिलहाल तो आप पढ़ाने वाले हो, कुछ दूसरी बात कर लो। अच्छा ऐसा है क्या? बच्चा कह रहा है सर आज थोड़ा सा एकदम अलग अलग लग रहा है, एकदम स्वेट शर्ट पहन के आए हो, क्या बात है, ठंड वंड आ गई है क्या? देखो यार दोस्तों मैं आपको बताऊं, मेरे एक फेवरेट सीजन आप कह सकते हो वो यार हमेशा से रहा है विंटर सीजन, क्योंकि ना यार मेरे पास विंटर सीजन के बहुत अच्छे कपड़े हैं, मेरे पास गर्मी के कपड़े है ही नहीं भाई, है ना। मैं चाहता हूँ हमेशा ऐसा वेट करता हूँ यार, अभी तो बारिश का मौसम है, कब आएगा ठंडी का मौसम, यही मैं सोचता हूँ। जब समर वेकेशन चलता है ना तब तो मेरा हालत खराब रहता है, मतलब जब गर्मी का सीजन चलता है यार कब आएगी ठंडी, है ना, कपड़े पहनने मिलेगा और कुछ मतलब नहीं है हमें। चलिए दोस्तों ये सब तो फालतू की बात है, लेकिन दोस्तों आज का जो लेक्चर है ना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बच्चा कह रहा है क्या सर क्यों? देखो जैसे आपको भी पता है लेक्चर नंबर तीसरा चल रहा है लेसन नंबर सेवन का। तो दोस्तों अगर आपने ना यार lecture number one lecture number two नहीं देखा तो पहले लेक्चर नंबर थर्ड को आपको बैक करना है और पहले फर्स्ट एंड सेकंड देखना है, क्योंकि दोस्तों उसका कंटिन्यूएशन है ये वाला लेक्चर, और अगर आपने वो नहीं देखा तो आपको जीरो परसेंट समझ में आएगा, ठीक है। आप रीड कर लोगे खुद से, फिर भी मुझे लगता है कि आपको इतनी क्लैरिटी नहीं रहेगी जितना आप वो लेक्चर देख के लोगे। तो थोड़ा सा समय निकालो और वो देखो। और दोस्तों आज हम इस लेक्चर थ्री में सीखने वाले हैं, देखिए क्या, देखिए दोस्तों पहले लेक्चर में हमने इस लेसन के इंट्रोडक्शन की बात करी, सेकंड लेक्चर में दोस्तों हमने proper convening of a meeting यानी कि एक मीटिंग जो है उसको किस तरह से किया जाता है इसके बारे में सीखा। उसमें दोस्तों हमने पहला प्रॉपर अथॉरिटी के बारे में सीखा, उसके बाद दोस्तों हमने नोटिस क्या होता है उसके बारे में भी सीखा। अब मीटिंग जो है कुछ इस तरह से होती है, इसमें और भी कुछ स्टेप्स है और उसका जो तीसरा स्टेप है दोस्तों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो है दोस्तों एजेंडा। देखिए दोस्तों ये जो पॉइंट है ना यार proper convening of a meeting, ये एक हेड पॉइंट है, ये इसके पार्ट्स है, ठीक है। इसमें से जितने भी पार्ट्स, एक एक पार्ट दोस्तों एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और देखो यार दोस्तों इलेवेंथ तो क्या ही है, इलेवेंथ के जो दोस्तों रिजल्ट्स होते हैं ना इतने मैटर नहीं करते ऐसा लोग कहते हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं यही एक दोस्तों बेस बिल्डिंग वाला आप कह सकते हो क्लास है, क्लास यानी कि स्टैंडर्ड वाली क्लास की बात कर रहा हूं, क्योंकि देखिए दोस्तों 11th SP का जो पोर्शन है ना मैं आपको एक सच बात बताऊं, मैं सीएस फाइनल में हूं, तो मैं ये जब ये जो चीजें देख रहे हो आप यहाँ पे नोटिस, एजेंडा, मैं ये रियल में बनाता हूँ। जो मीटिंग में हो रही है मैं उसका बना रहा हूँ। आप समझ रहे हो मेरी बातें। यहाँ तो दोस्तों आपको सिर्फ इंट्रोडक्शन है, और जो बच्चों ने मेरे से नोटिस पढ़ा था तो उसको पता है नोटिस क्या होता है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है, राइट ना दोस्तों। और बाकी कुछ दोस्त कह रहे थे मेरे, कुछ प्यारे बच्चे कह रहे थे मेरे सर कमेंट सेक्शन में कि सर कुछ ये नोटिस या एजेंडा ऐसा जो आप फ्यूचर में बताओगे ये असली में कैसा दिखता है, क्या आप इसको प्रेजेंट कर सकते हो क्या? देखा, आपने बोला हम कर देंगे, लेकिन कमेंट सेक्शन में वो दिखना चाहिए ना। बाकी ये मेरा Instagram आईडी है दोस्तों, आप यहाँ पे भी मुझे कमेंट करो सो that मैं राहुल सर को बोलूं सर दिखाने दो प्लीज, यहाँ पे अभी हमें दिखाना ही है नोटिस कैसा दिखता है और एजेंडा कैसा दिखता है। तो मैं अकेला नहीं कर पाऊंगा, आपका मुझे पूरा साथ लगेगा दोस्तों। इसी के साथ आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एजेंडा वाला टॉपिक, जो कि 200% इंपॉर्टेंट है for commerce as a career और कंपनी सेक्रेटरी बहुत ज्यादा ही, उसका तो पूरा आप कह सकते हो पूरा जो बैकबोन है वो एजेंडा पे डिपेंड कर रहा है कंपनी सेक्रेटरी का। नोटिस हो गया, एजेंडा हो गया, अरे दोस्तों 200% से जितने भी कंपनी सेक्रेटरीज जिन, जिनका घर चल रहा है ना दोस्तों, वो यही चीज है, ठीक है। आप उसको आप सिर्फ एज ए इंट्रोडक्शन सीख रहे हो तो सोचो हम जो फ्यूचर सीएस जो है कितना पैसा इसमें है भाई, अरे बहुत पैसा, तुम फिलहाल यहाँ पे ध्यान दो। एजेंडा, चलिए दोस्तों क्या है ये, आइए सीखते हैं। एजेंडा इज अ स्टेटमेंट, दोस्तों ये एक स्टेटमेंट है, यानी कि कुछ तो पेपर होगा। चलिए आगे देखते हैं। Containing a list of items to be discussed at meeting, इसका मतलब ये दोस्तों एक पेपर में लिखा होगा कि कौन से कौन से आइटम्स, कौन से कौन से चीजों पे हमें मीटिंग में डिस्कस करना है। बच्चा कह रहा है हाँ सर ये तो काफी अच्छा चीज है। इन शॉर्ट मतलब सर आप ये कहना चाहते हो ये एक ऐसा पेपर है, समझिए दोस्तों ये एक पेपर है, इसमें लिखा गया है कि हम मीटिंग में क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि हम जो मीटिंग 6 तारीख को होगी उसमें ये डिस्कस करेंगे कि कंपनी सेक्रेटरी की सैलरी कितनी है, हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि मैनेजिंग डायरेक्टर की सैलरी कितनी है। तो ये सब चीजें सर ऐसा ये पेपर में लिखा जाता है। बिल्कुल सर, फिर इसका करते क्या है? देखिए पहले तो ये समझिए, एजेंडा दोस्तों ये एक ऐसा स्टेटमेंट है which content a list of items. ऐसे ही बहुत सारे आइटम्स दोस्तों यहाँ पे लिखे होते हैं, है ना। अब जो लिखे होते हैं उसे आइटम्स यहाँ पे कंसिडर कर रहे हैं। टू बी डिस्कस्ड, इनके ऊपर बातचीत होने वाली है मीटिंग में। वाह क्या बात है, एजेंडा फिर तो बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है सर, आगे बताओ। देखिए सेक्रेटरी, सेक्रेटरी कौन? जो गेट के बाहर बैठता है कंपनी के, वो क्या नहीं, company secretary has to prepare in consultation with chairman. Sir consultation यानी कि उससे थोड़ा बातचीत करके, अरे चेयरमैन अंकल मैं क्या बोलता हूँ, ये जो ये क्या है अपना ये एजेंडा है ना, इसमें और कौन से कौन से मैटर्स पे हमको डिस्कस करना है, थोड़ा सा आइडिया दो। फिर वो चेयरमैन जो है वो आपको बताएगा, देखो कंपनी सेक्रेटरी आपने ये वाला मैटर लिखा, वो लोग हाँ सर लिख दिया। फिर आप उसे कुछ सजेस्ट करोगे, कंसल्टेंस, कंसल्टेशन, कंसल्टेशन यानी कि उससे बातचीत करके अपने हिसाब से नहीं यार लिख दिया कुछ भी बात कर लेंगे लोग, नहीं नहीं नहीं, आपको कंपनी सेक्रेटरी को और चेयरमैन को ऐसा गोले में बैठना है, दोनों साथ में बैठेंगे और चेयरमैन अंकल सब बढ़िया है ना, खाना पीना, आओ ये लो चाय बिस्किट खाओ, मैं भी खाता हूँ, कंपनी का सीएस हूँ, बताओ किस पे बातचीत करनी है, तो लिखेगा एजेंडा में, ठीक है, ऐसा रियल में होता है भाई। चलिए सेंट अलोंग विथ नोटिस, नोटिस, नोटिस से कुछ याद आया? बच्चा कह रहा है हाँ सर पूरी तरह से याद आया, लेक्चर नंबर टू आपने पूरी जान लगाई थी नोटिस समझाने के लिए, कैसे भूलेंगे हम? तो याद करो वापस नोटिस को, चलो नोटिस पे, ठीक है सर जाते हैं। नोटिस याद है ना, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के केस में याद, यानी कि जब आपको बोर्ड मीटिंग करनी होती है तो सात दिन के अंदर आपको नोटिस भेजना होता है, सात सात दिन से मिनिमम। हाँ भाई, बाकी अगर आपको जनरल मीटिंग करनी है तो आपके जितने भी लोगों को बुलाना है उनको इक्कीस दिन पहले नोटिस भेजना है आपको। हमने बाकी भी बातें बातचीत करी थी। अब दोस्तों आपको कुछ याद है क्या, आप नोटिस के साथ कुछ और भी भेज सकते हो? याद करो वो पॉइंट को। बच्चा कह रहा है हाँ सर बिल्कुल याद है, और उसमें ये एजेंडा जैसा वर्ड कुछ तो था यार, ऐसे प्रॉपर याद नहीं है सर। तो दोस्तों वो यही पॉइंट था, सेंट अलोंग विथ नोटिस। अगर आप चाहो मीटिंग में आपको किसको बुलाना है, ठीक है बिल्कुल बुलाओ। आपने दोस्तों मीटिंग का नोटिस तो दे दिया, पर सोचो ना अगर आप ये इन एडवांस ही बता दो हम मीटिंग में क्या डिस्कस करने वाले हैं तो कितना अच्छा हो जाएगा। बच्चा कह रहा हाँ सर, क्योंकि नोटिस में तो सर हम कुछ नहीं लिख सकते, नोटिस में तो सर हमें सिर्फ टाइम, जगह, कब आना है, कैसे आना है, कहाँ आना है, है ना सर, सिर्फ ये चीजों के बारे में डिस्कस होता है। लेकिन एजेंडा जो है ये अगर हम नोटिस के साथ भेज दे, एडवांस में ही लोगों को बता दे कि ये मीटिंग में ये सब डिस्कस होने वाला है, तो सोचो जो मीटिंग में आने वाला होगा वो सोचेगा ना अरे मीटिंग में जाऊँ कि नहीं, सब फालतू बात पे डिस्कस करने वाले हैं, छोड़ना यार क्यों अपना टाइम वेस्ट करूं, ये भी हो सकता है। फिर कोई ये सोचेगा भाई ये मीटिंग में तो जाना ही पड़ेगा क्योंकि मेरे कंपनी में बहुत सारे पैसे लगे हैं और ये लोग मुझसे बिना पूछे डिसीजन ले लेंगे, तब तो गलत हो जाएगा, जाना पड़ेगा। बाकी आप मीटिंग में आने से पहले अपने आप को दोस्तों प्रिपेयर कर सकोगे ना कि आज तो इस मैटर पे मैं मीटिंग में बात छेड़ूंगा और इनको बोलूंगा इस चीज को इनको सॉल्व करना है। ऐसे कितने सारे चीजें दोस्तों अगर लोगों को पहले से इन एडवांस पता होगी तो उस पर डिस्कशन जो है, उस पर डिसीजन जो है बहुत अच्छा लिया जाएगा ना। बच्चा कह रहा सर आज तो मजा आ रहा है एकदम, सब कनेक्ट कर पा रहे हैं हम, बिल्कुल। चलिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों इंपॉर्टेंस ऑफ एजेंडा। और देखिए देखिए दोस्तों इस लेक्चर में हम सिर्फ एजेंडा क्या होता है उसके बारे में सीखने वाले हैं। बहुत ही ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग वाला टॉपिक भी है ही, ज्यादा नहीं बनेगा, मैक्सिमम बीस मिनट, लेकिन दोस्तों पूरा फोकस इधर एग्जाम में बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आ जाएगा। Write a short note on agenda. Agenda क्या होता है लिख के आना है, इंपॉर्टेंस क्या होती है लिख के आना है, ये भी लिख के आना और ये भी लिख के आना है, पांच से पांच पूरे। चलो यहाँ पे इंपॉर्टेंस ऑफ एजेंडा दोस्तों देखिए, अब ये एजेंडा जो है है ना, एक तो सर इसका कैसा नाम है इसका, है ना, हाँ, लेकिन वही नाम है इसका, क्या है नाम, एजेंडा, ठीक है। इंपॉर्टेंट सर, इसके इंपॉर्टेंट इतना जरूरतमंद क्यों है सर? देखिए दोस्तों अब फिलहाल ये जो डॉट्स हमने यहाँ पे डिस्कस करी कि ये sent along with notice so that जो भी इन्वॉल्व होने वाला है मीटिंग में वो पहले से ही सोचेगा। आप मुझे बताओ क्या ये एडवांटेज है कि नहीं? बच्चा कह रहा सर बिल्कुल एडवांटेज है। तो बस वही दोस्तों इंपॉर्टेंस ऑफ एजेंडा। देखिए चेयरमैन जो है ना दोस्तों, मीटिंग में एक चेयरमैन भी होता है, हाँ मैं समझाएंगे आगे, टेंशन ना लो, सब आने वाला है। चेयरमैन यहाँ पे देखिए, chairman can conduct meeting efficiently. देखिए दोस्तों अब आप जितने भी लोग, देखिए चेयरमैन यहाँ पे बैठा है, ये है दोस्तों, ये क्या है, ये है एजेंडा, ठीक है। कंपनी सेक्रेटरी ने बनाया था, मैं चेयरमैन हूं फिलहाल। ये एजेंडा जो है ये मेरे हाथ में है।
मैं हूं चेयरमैन, ठीक है, मेरे प्यारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, मेरे प्यारे मेंबर्स, मेरे प्यारे क्रेडिटर्स और जितने भी लोग ये पूरी मीटिंग में आई है, आप सभी का तो पहले स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत है सबके लिए। तालियां, फिर तालियां बजती है, आपने देखा है कभी ऐसा यूट्यूब वगैरह पे? हाँ वो तालियां बजती है, इसके बाद ही बजती है। चलिए फिर पता है क्या होता है, फिर जो चेयरमैन है दोस्तों मीटिंग का, ठीक है, जो चेयरमैन है दोस्तों मीटिंग का, वो ऐसे देखेगा, ओके फर्स्ट पॉइंट आज, मतलब ये जो मैं बता रहा हूँ आपको ये सब तो कंपनी सेक्रेटरी बोलता है, और चेयरमैन जो है दोस्तों वो एकदम बेंच होती है, देखो एकदम बड़े बड़े लोग बैठते हैं, उसमें जो बीच में बैठा रहता है वो चेयरमैन होता है। प्रैक्टिकल नॉलेज देने की कोशिश कर, आउट ऑफ सिलेबस है ये। देखो यार ये तो तुम खुद भी याद करके लिख दोगे, लेकिन इसका पीछे का अगर तुम मतलब नहीं जानोगे तो फिर कोई सेंस नहीं बनता ना, तो इसलिए यहाँ पे ध्यान दो। कंपनी सेक्रेटरी आएगा ऐसा और बोलेगा फर्स्ट हम दोस्तों ये मैटर पे डिस्कस करने वाले हैं, तो चेयरमैन वो अलाउ करेगा, हाँ कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं, ऐसा होता है, ठीक है, इन रियलिटी। उसके बाद देखिए चेयरमैन को भी अब कितना आसान हो गया ना, हर चीज एक जगह पे लिखी हुई है, है ना, अब जिसको भी डिस्कस करना है वो देख लेगा मीटिंग में। अच्छा नहीं देखिए फर्स्ट पे जो लिखा है फालतू बात है, सेकंड पे जो लिखा है फालतू बात है, मेरे को तो ये जो तीसरे पे लिखा है ना इस पे बोलने का है। तो जैसे ही कंपनी सेक्रेटरी तीसरे वाली चीज की बात करेगा मैं सबसे पहले हाथ खड़ा करूंगा, है ना। तो देखो कितना आसान हो गया, जिस मेंबर को पार्टिसिपेट करना है उस डिबेट में वो कितने आसानी से कर सकता है अगर उसके पास एजेंडा होगा तो, है ना, इंपॉर्टेंट है कि नहीं बताओ। चलो अब याद करने की कोशिश करो। कंडक्ट मीटिंग एफिशिएंटली, मीटिंग जो है बहुत अच्छी तरह से हो सकती है क्योंकि लोगों के पास सब कुछ एडवांस में है, वो लोग इन्वॉल्वमेंट ले सकते हैं। चलिए बहुत वेरी गुड यार दोस्तों। चलिए सेकंड पे क्या, can discuss items as per sequence. देखिए सब कुछ अगर लाइन बाय लाइन होगा तो कितना मैटर जो है इनका जो मीटिंग है कितनी सक्सेसफुली होगी ना। जैसे देखिए दोस्तों फर्स्ट पे ये लोग ने बात करा था हम ये चीज पे डिस्कस करेंगे, है ना। फिर कोई वहां से उठ के बोलता है अच्छा सर सुनो ना, इस पर तो डिस्कस कर लिया, अरे इसको छोड़ो, मेरी बात सुनो ना पहले, प्लीज मेरी बात सुन लो। अगर ऐसा मीटिंग चलेगा तो मजा नहीं आएगा। ऐसे तो फिर उसको देख के चार लोग उठेंगे, सर इसको छोड़ो पहले मेरी बात सुनो, है ना। लेकिन अब तो एजेंडा है अपने पास यार, सब यहाँ पे लाइन बाय लाइन लिखा है, इस किसी की बात सबकी बात बाद में सुनेंगे, पहले यहाँ पे जो भी लिखा है ना पहले ये चीजों पे हम डिस्कस करेंगे, उसके बाद अगर किसी को बोलना है हाथ खड़ा करो और बोलो। देख कितना आसान हो गया ना। चलिए can get a sufficient time to think over the matter. चलिए देखिए सेंट अलोंग विथ नोटिस को याद कीजिएगा। नोटिस अगर आपको पहले इन एडवांस मिल जाए और साथ में आपको दोस्तों एजेंडा भी मिल जाए, तब आप सोच लोगे ना अच्छा मीटिंग में ये बात होने वाली है क्या, वो लास्ट टाइम आपको पता है क्या ये लोग ने एजेंडा नहीं भेजा था, और वहां पे जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, है ना, वो रोहन करके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, बहुत होशियारी मार रहा था, इस बार मैं प्रिपेयर करके जाऊंगा, इस बार तो मेरे पास मैटर्स भी इन एडवांस है ना। चलिए देखते हैं, अब मैं प्रिपेयर करता हूं और जब मीटिंग में प्रेजेंट करने की बारी आएगी ना तब मैं उसको बताता हूँ, हाँ नहीं अब बताता हूं मैं उसको। तो क्या हुआ दोस्तों यहाँ पे, can get a sufficient time to prepare himself, क्योंकि उसके पास दोस्तों एजेंडा था, वो पहले ही सीख गया, अच्छा मीटिंग में ये डिस्कस होने वाला है ना, इस बार तो भाई प्रिपरेशन करके जाऊंगा, है ना। है कि नहीं इंपॉर्टेंट एजेंडा? बिल्कुल है। All items has to be discussed. देखिए दोस्तों अगर एजेंडा में मैं कुछ और बोल रहा था, एजेंडा में अगर दोस्तों अगर दोस्तों 20 आइटम्स लिखे हुए हैं ना तो 20 के 20 डिस्कस होंगे, और वो नहीं हुए जब तक होते नहीं वो होते ही रहेंगे, ठीक है। बाकी वो चेयरमैन कॉल देगा कि बस आज के लिए इतना ही, बाकी हम कल करेंगे, वो अलग बात है दोस्तों, लेकिन जितना भी लिस्ट में लिखा है ना सब डिस्कस हो, ठीक है। अगर आपको पता है दोस्तों, समझिए क्या कह रहे हो आप, डाउट आ रहा है, डाउट आ रहा है, बोलो बोलो। बच्चा कह रहा है समझो फर्स्ट मैटर तो बहुत अच्छा था सर, सेकंड मैटर भी बहुत अच्छा था, लेकिन सर थर्ड मैटर ना थोड़ा सा गलत था सर, मुझे ऐसा लगता है अगर वो हम मैटर पे डिस्कस करते तो जनरल मीटिंग में ना जितने भी शेयर होल्डर्स बैठे हैं ना वो एक दूसरे पे चेयर फेंकने लग जाते, बहुत डेंजर मैटर था सर वो, अब क्या करें? बच्चे ने दुविधा में डाल दिया मेरे को, बहुत अच्छा सवाल था यार। क्या नाम है आपका, नाम बताओ आपका क्या नाम है? बोला बच्चा सर येलो कलर का हुडी पहना, अरे हेलो हेलो कैसे हो आप, है ना, एकदम आराम से बेड पे लेटे हो, दिख रहा है मेरे को सब, हाँ हाँ चलिए क्या कह रहे हो, आपका डाउट क्या, बहुत अच्छा लगा मेरे को आपका डाउट। बच्चा कह रहा है सर अगर समझिए फर्स्ट मैटर सेकंड मैटर बहुत अच्छा था, डिस्कशन हो गया अच्छे से, लेकिन सर तीसरे मैटर पे हमको ऐसा लगा अगर हमने ये मीटिंग में डिस्कस कर लिया ना तो जितने भी 500 शेयर होल्डर्स बैठे हैं ना, और अगर इनने सुन लिया ये चेयर उठाएंगे और एक दूसरे पे फेंकने लग जाएंगे। बोला रहा इतना डेंजर मैटर है क्या, कुछ तो करना पड़ेगा। तो कंपनी सेक्रेटरी जो है पहले जाएगा चेयरमैन के पास, उसको दिखाएगा, सर देखो ना ये मैटर डिस्कस कर दूं, पक्का कर दूं, पक्का कर दूं, फिर जो होएगा आप, आप पे भाई, मेरे को नहीं पता। फिर चेयरमैन पता है बोलेगा अच्छा ये डेंजर मैटर है यार, और मुझे लगता है देखो वो शेयर होल्डर को देखो एक तो चक्कू निकाल के बैठा है, जान दे भाई तू डिस्कस मत कर, अपन ये मैटर हटा देते हैं। अगर दोस्तों अगर चेयरमैन के पास एक अच्छा रीजन है उस मैटर को हटाने का, अगर वो सोचता है कि मीटिंग को बहुत अच्छे से कंडक्ट करना है या जो भी अदर रीजन हो, ठीक है, तो चेयरमैन के पास पावर होती है ये कोई भी मैटर को हटाने का। बाकी दोस्तों देखिए ये फोर्थ पॉइंट में लिखा गया नहीं है, और ना ही आपसे इलेवेंथ के बच्चों से इतना एक्सपेक्ट किया जाता है कि उनको ये पता हो, आपको ना ही दोस्तों ये एग्जाम में लिख के आना है। ये क्या है, आउट ऑफ सिलेबस है, 300% राइट है, है ना। अगर कोई आपसे ऐसा लड़ेगा नहीं नहीं ऐसा किसने बोला तेरे को, तो उसके सामने पता है क्या करना, कंपनीज एक्ट 2013 खोल देना, ठीक है, ऐसा टैक्स खोल के बैठ जाना, वो बेर एक्ट जो होता है उसमें दोस्तों आपको ये इंपॉर्टेंस ऑफ एजेंडा वहां पे एक पॉइंट दिखेगा, वो पॉइंट उसको दिखा देना, ठीक है। आप क्या इलेवेंथ के हिसाब से हो, आपको एग्जाम में भी यही लिख के आना है, लेकिन मैं चाहता हूँ आप सिर्फ एग्जाम्स के साथ ही प्रिपेयर ना करो, क्योंकि अभी आगे जाके दोस्तों जब आप C A, C S, C M A जैसी एग्जाम्स, जो भी जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स है आप प्रिपेयर करोगे, आपके दिमाग में हमारे चैनल का नाम बिल्कुल आना चाहिए। और जब आप ये पॉइंट पढ़ोगे, अरे ये तो वो गौरव सर करके था एक, उसने सिखाया था, है ना, ये आवाज निकलना चाहिए। चलिए, अरे देखो यार दोस्तों ये सिर्फ दो स्लाइड का है, एजेंडा जो है दो स्लाइड का है। मैं चाहता दस मिनट में सिखा के बंद कर देता लेक्चर, लेकिन नहीं ना, मुझे भी लगना चाहिए कुछ सिखा के गया आज। और आज दोस्तों मैंने कुछ ऐसा सिखाया आपको, मुझे लगता है समझ में भी आएगा। बहुत आसान है, देखो बहुत आसान है, कॉम्प्लिकेट करने की कोशिश ना करो।
और नहीं समझ में आ रहा छोड़ दो, जितना इंपॉर्टेंट है आपके इलेवेंथ के सिलेबस के हिसाब से उतना सीख के जाओ, बाकी नहीं समझ आता अरे कोई बात नहीं, लेकिन जितना सिलेबस का है वो तो सीख के जाना है, ठीक है। चलिए अब देखिए इसको फाइव मिनट्स में रैप अप करते हैं। चलिए guidelines for preparation of agenda. अगर कोई कंपनी सेक्रेटरी एजेंडा बनाता है तो उसको मेक श्योर करना है ये गाइडलाइंस यानी कि कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो उसको फॉलो करना, ठीक है। आसान लग रहा है। चलिए single language, brief and clear. देखिए दोस्तों अब जो एजेंडा है उसमें उसने फर्स्ट में लिखा इंग्लिश में, सेकंड में लिखा इंग्लिश में, थर्ड में लिख दिया मराठी में, फोर्थ में लिख दिया हिंदी में, और फिफ्थ में लिख दिया बंगाली, और सिक्स्थ में लिख दिया उर्दू में, सेवेंथ में लिख दिया तेलुगु में, और एट्थ में लिख दिया किसमें लिखना है। अच्छा लेकिन तुम भावना समझ गए ना, सिंगल लैंग्वेज भाई, अगर आपने हिंदी में लिखना स्टार्ट करा है हिंदी में लिखो स्टार्ट टू एंड, ऐसा बीच में आप कुछ भी लैंग्वेज नहीं लिख सकते, है ना। आपको अपनी मातृभाषा से प्यार है बिल्कुल लिखो यार, लेकिन अगर आपने इंग्लिश में स्टार्ट करा है तो स्टार्ट टू एंड इंग्लिश में होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, ब्रीफ होना चाहिए, जो भी डिस्कस करना चाहते हो मैटर में आपको प्रॉपर लिखना है। इसका एक एग्जाम्पल दो, मतलब क्लियर वाला, है ना, तो आपको समझेगा शायद। देखिए देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं ये वाले पॉइंट को थोड़ा सा और डिटेल में जा रहा हूँ, ब्रीफ एंड क्लियर, समझ जाना यार। यहाँ पे ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए फॉर अपॉइंटमेंट, अगर मैं इतना लिख के छोड़ दूं एजेंडा में तो आप क्या सोचोगे, अपॉइंटमेंट सर किसका अपॉइंटमेंट करा रहे हो आप, सर क्या कर रहे हो आप, किसका क्या करना है सर, सर कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या लिखा है आपने, फॉर अपॉइंटमेंट, अरे किसका अपॉइंटमेंट, अरे सर किसका, हाँ बस यही सिंगल लैंग्वेज तो है, ब्रीफ में भी है थोड़ा बहुत, लेकिन क्या क्लियर है क्या, नहीं। ब्रीफ यानी कि आपको इतना तो पता चला हाँ अपॉइंटमेंट होने वाला है, क्या क्लियर है क्या, नहीं, ये बिल्कुल भी क्लियर नहीं है, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों अपॉइंटमेंट पर किसका, सर बताओ किसका, मैं पागल हो जाऊंगा सर, हाँ ठीक है बताता हूँ, for appointment of company secretary, ठीक है, ऐसा लिखा जाता है, तब इसे इसके लिए इसको कहते हैं एजेंडा जो है ना दोस्तों सिंगल लैंग्वेज में होना चाहिए, ब्रीफ में होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, और क्लियर कुछ इस तरह से फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ, ऑफ लिखा नहीं मतलब समझ जाना, for appointment of CS company secretary. अगर आपको मैनेजिंग डायरेक्टर को अपॉइंट करना है तो for appointment of managing director, very good. चलिए यहाँ पे general nature of items must be put first in order and special matters matters should be last. और ये जो है कंटेंशियस, क्या मतलब कंटेंशियस, चलिए समझते आगे ना क्या वर्ड डाला है लोग ने बीच में। देखिए general nature of items must be put first, इसका मतलब ये देखिए दोस्तों जो भी ऐसे छोटे मोटे मैटर्स है ना इनको आप पहले डिस्कस करके खत्म कर लो, क्योंकि देखो यार काफी बार ऐसा होता है कुछ लोग मीटिंग स्टार्ट हो जाती है लेकिन यार बिल्कुल भी पंक्चुअल नहीं होते, वो एकदम आखिरी में आ रहे एकदम अरे मीटिंग सर मैं please come in sir please, है ना, वो जो बच्चे होते हैं ना ये मीटिंग में लेट आ रहे। अब इनने कुछ आधे ऐसे मैटर्स थे दोस्तों जो तो डिस्कस हो चुके हैं, अब क्या करें। तो इसलिए दोस्तों जो मीटिंग होती है कभी भी स्टार्ट होती है ना, तो स्टार्ट वो एकदम फालतू बातों से होती है। पता है कैसे, जैसे कंपनी सेक्रेटरी आता है स्टेज पे ऐसा माइक लेके सारे शेयर होल्डर्स को बोलता है, सारे शेयर होल्डर्स, डायरेक्टर्स, क्रेडिटर्स, अगर आप नहीं होते तो हमारी कंपनी अगर यहाँ नहीं होती, ऐसे ऐसे फालतू बातें करता है, ठीक है। थोड़े से मीटिंग को खींचता है, उनको बताता है उनका एग्जिस्टेंस इस दुनिया में क्यों था, मजाक मस्ती कर रहा हूँ, हाँ। उसके बाद ये बताता है कि आपकी वजह से हमारी जो कंपनी है यहाँ से यहाँ पहुंच गई। उसके बाद वो बताता है हम मीटिंग में क्यों आए, है ना। तो बस वही है। फिर क्या दोस्तों देखिए जनरल नेचर के मैटर्स पहले डिस्कस कर लो, जो भी इसे छोटे मोटे मैटर्स उनको पहले डिस्कस कर लो, और जो भी स्पेशल है कंटेंशियस है, कंटेंशियस यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन करना पड़ेगा, बहुत समय लेगा, ऐसे मैटर्स को ना सोच समझ के डिस्कस करना अगर सारे लोग मीटिंग में प्रेजेंट है तो। चलिए, similar type of matters should be placed in sequence of agenda. देखिए दोस्तों आप एजेंडे का एजेंडा का सीक्वेंस समझे ना, first second third fourth fifth, ये सीक्वेंस की बात कर रहा है। जैसे दोस्तों आपने फर्स्ट में बात करी for appointment of company secretary, ठीक है। सेकंड में दोस्तों आप बात कर रहे हो for removal of managing director, अच्छा नहीं लगा ना, बच्चा कह रहे हाँ सर देखिए ना, आप एक तरह तो किसी को काम दे रहे हो, बेचारा आपको दुआ देगा, उसको आपने जॉब दिया है फॉर अपॉइंटमेंट, आपने उसको अपने यहाँ पे काम पे रखा, लेकिन सर थोड़ा सा आगे देखा तब पता चला आपने तो किसी को निकाल दिया। नहीं नहीं सर ये ऐसा देखने में अच्छा नहीं लग रहा है सर, कुछ करो ना। अच्छा एक काम करते, फॉर अपॉइंटमेंट या अच्छी अच्छी बातें जो है इसको स्टार्टिंग में रख देते हैं, और जब हम कुछ बुरी बुरी बातें करेंगे तब रिमूवल या उसकी सैलरी जो है कम कर दी, ऐसी बात कर देंगे, है ना। अच्छी बातें आपको एक साथ रखनी है, थोड़ी सी नेगेटिव बातें या आपको सुन के ऐसे दर्द वाली होगी ना बात, वो थोड़ा बाद में, ऐसे जो भी सीक्वेंस आपको अगर दुख वाली बातों से स्टार्ट करना है दुख से स्टार्ट कर लो, लेकिन मैटर जो है सीक्वेंस में होना चाहिए। ऐसा नहीं पहले आपने तारीफ कर दी फिर आपने किसी को निकाल दिया, अरे ये क्या बात हुई, थोड़ा हम अभी तो खुश हुए थे, आपने हमको अभी रुला दिया, हाँ ये वाली बात हो गई। एक बार जितना भी खुश होना है खुश हो लो, उसके बाद आपको दुख देंगे। तो ये थर्ड पॉइंट कुछ ये कहता है। उसके बाद देखिए within the scope of meeting, आपको मीटिंग में ना जो नोटिस होता है उसके हिसाब से ही काम करना है। आप एजेंडा में आपने देखो ऐसा देखिए 18 मैटर्स तक, 18 सीक्वेंस तक मीटिंग बहुत अच्छी चल रही थी और मीटिंग दोस्तों सक्सेसफुली एंड हो गई, ठीक है, एकदम मस्त मजा आ गया एकदम। लेकिन दोस्तों कंपनी सेक्रेटरी क्या सोचता है, थोड़ा रुको दोस्तों, देखिए अपना जो एजेंडा था ना एकदम अच्छे से हो गया है, लेकिन उसमें नाइनटीन वाला पॉइंट देखिए, सबने देखा अरे हाँ हाँ नाइनटीन पॉइंट भी है, क्या लिखा है उसमें, क्या लिखा है, क्या लिखा है मीटिंग में लिखा है, हाँ हाँ एजेंडा में लिखा है, बोलो बोलो, अरे रीड करो यार, लिखा है मीटिंग एंड होने के बाद हम सब पार्टी करेंगे, क्या बात कर रहे हो। तो देखो दोस्तों मीटिंग एंड होने के बाद हम सब पार्टी करेंगे, ये सब आप बिल्कुल करो, लेकिन दोस्तों क्या ये मीटिंग में ये सब चीजें डिस्कस होना सही है?
बिल्कुल नहीं ना। तो within the scope of meeting, एक मीटिंग को सक्सेसफुल कैसे बनाते हैं, सिर्फ उतनी बातें ही होनी चाहिए। ऐसा नहीं मीटिंग एंड हो गया, हम मीटिंग को एंड करके मस्त पार्टी करेंगे भाई, है ना, ऐसा नहीं चलेगा। मीटिंग है, मीटिंग के हिसाब से एक फॉर्मल, आप कंपनी के मीटिंग में आए हो भाई, ऐसे फालतू चीजें नहीं कर सकते, है ना। बाकी आप मीटिंग एंड करके आपको जो करना है करो, लेकिन मीटिंग तक आपको एक डेकोरम मेंटेन करना है, आपको एक सिंसियरिटी मेंटेन करना है, है ना। क्या वर्ड्स बोल रहा हूँ, याद करना सीखो ये सब वर्ड्स, ठीक है। बाकी आपको पेपर में भी लिख के आना भाई, टीचर देखेगा बोले अरे इलेवेंथ का बच्चा ये क्या बात कर रहा है, एक मार्क ज्यादा पकड़ तू, है ना। वो अप्सरा वाले दिन गए, for good handwriting extra marks, नहीं नहीं, फॉर अच्छे यूज ऑफ क्या बोलते हैं उसको, special words, unique words will give you extra marks, ठीक है। चले यहाँ पे टाइप्स ऑफ एजेंडा, आज के इस टॉपिक का, आज के इस लेक्चर का आखिरी टॉपिक जो है बहुत आसान सा है, दो मिनट का है, खत्म करते चलिए। एजेंडा के दोस्तों दो टाइप है। पहला है दोस्तों बेयर स्टेटमेंट एजेंडा, ठीक है। बेयर स्टेटमेंट है, आपको एक स्टेटमेंट दिया रहेगा, ये देखिए all items are described in brief, her items को एकदम अच्छे से लिखा जाएगा और ब्रीफ मतलब कि ऐसा। Agenda first point for appointment of CS, ठीक है, ऐसे for appointment of managing director, for removal of a director, for removal of a chairman, for appointment of a chairman, ये सब चीजें एक लाइन में, है ना, सीक्वेंस की हमने बात करी थी, ठीक है। और दूसरा जो अपना एजेंडा है दोस्तों, draft minutes agenda, helps to draft minutes of the meeting. बच्चा कह रहा है सर ठीक है सेकंड पॉइंट तो समझा, लेकिन सर ये मिनट्स क्या है और ये मिनट्स क्या है दोस्तों, इसको हम समझेंगे बाकी लेक्चर्स में, बहुत डिटेल में है तो मजा आने वाला है। एकदम लास्ट का जो लेक्चर होगा ना आपके इस लेसन का, मिनट स्पेंड होने वाला है। बाकी दोस्तों देखिए मिनट्स आपकी जो भी मीटिंग में हुआ, कंपनी सेक्रेटरी पता है सब दिखता है, कौन क्या कर रहा है, कौन इन्वॉल्वमेंट ले रहा है, वो मिनट्स में दोस्तों सब कुछ लिखता है। एक बुक होती है वो इसमें ये लिखता है, चार डायरेक्टर आए थे, जो एक मूछ वाला डायरेक्टर था वो एब्सेंट था, और मैं कंपनी सेक्रेटरी, मैं इसका लाइव विटनेस हूँ, वो लिटरली ऐसा लिखता है। और अगर आप चाहते हो ना यार सर एक नोटिस, एक एजेंडा, फिर सर ये मिनट्स कैसा दिखता है, थोड़ा सा एक आइडिया दे दो ना सर, एग्जाम में तो हमें भले ही नहीं आएगा, लेकिन हम थोड़ा आउट ऑफ सिलेबस जाके सीखना चाहते हैं, आपके भरोसे चल रहे हैं इतने टाइम तक, नैया पार करा दो, अरे करा देंगे, लेकिन फिलहाल इस लेक्चर के लिए सिर्फ और सिर्फ इतना ही दोस्तों। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा। और एजेंडा जो है दोस्तों आपको अभी के अभी ही याद करके लेना है। देखिए पूरी जान लगा इस लेक्चर में, आई होप आपको 200% समझ में आया, क्योंकि बहुत आसान सा टॉपिक है। हमने फिर भी इसको ड्रैग करने की कोशिश करी, हमने फिर भी इसके डिटेल में जाना, सही समझा है ना, लेकिन आई होप आपको समझ में भी आया। एक बार कमेंट करके बताना दोस्तों मजा आया कि नहीं। बाकी तो यार मस्ती करो, मजे करो, पढ़ाई के टाइम पढ़ाई, बाकी टाइम मजे। चलिए।